Hello my dear students, great morning to all. I am Deepanshu verma. I welcome to all in this English speaking journey. अंग्रेजी बोलने की इस यात्रा में आप सभी का स्वागत करता हूं। और जैसा कि आप जानते हो, Ejoty Education की होने वाली सभी क्लासेस अब यूट्यूब पर होंगी और ये सभी के लिए फ्री है, इसके लिए आपको कोई भी पे नहीं करना होगा। तो आइए शुरू करते हैं। आज हम पढ़ने जा रहे हैं Foundation batch, आधार बैच की क्लास 14, जो हमारी Introduction परिचय पर आधारित है, जो हमारी परिचय पर आधारित है। अपना आपको अंग्रेजी में किस तरह से प्रेजेंट करते हैं, अपना आपको किस तरह से व्यक्त करते हैं, अपने बारे में कैसे बताते हैं, अपना परिचय कैसे देते हैं। ये क्लास आज आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है। और क्लास शुरू करने से पहले एक ये छोटा सा इंट्रो मेरे बारे में। My name is Deepanshu verma, locality Meerut. Subject जो है कॉम्पिटिटिव मैथ एंड English, और टीचिंग में मेरा अनुभव 7 साल का रहा है और भारत के 3 राज्यों में अभी तक पढ़ा चुका हूँ, उत्तर प्रदेश, राजस्थान और गुजरात। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले शुरू करने से पहले मैं आपसे बता देता हूँ Introduction होता क्या है। देखिए, आप सबको पता है Introduction का मतलब है परिचय, है ना। अपने बारे में बताना है, आप क्या हो, कौन हो, क्या करते हो, क्या आपने पढ़ाई की है, आपकी फैमिली स्टेटस, यानी कि एक तरीके से ओवरऑल अपने बारे में वो सब कुछ बताना है जो भी आप को प्रदर्शित करे कि आप हो क्या, वो उसे परिचय बोलते हैं, ठीक है ना। और आप एक चीज़ देखिएगा, परिचय देना कोई बड़ी बात नहीं है, ये आपके लिए बहुत इजी हो जाएगा Introduction देना, अगर आप इसे Introduction देते समय अगर आप रियल रहोगे, वास्तविक रहोगे, नेचुरल रहोगे, तो ये आपके लिए बहुत इजी हो जाएगा। देखिए, सबसे पहली बात तो ऐसा है, Introduction की कोई क्लास, Introduction का मैं आपको बता सकता हूँ फॉर्मेट क्या होगा, कहाँ कैसे बोलना है। लेकिन देखिए, Introduction मैं आपको सजेस्ट करूँगा, इस क्लास को लेने के बाद आप अपने आप से लिखिए Introduction, क्योंकि देखिए आप अपने बारे में सबसे ज़्यादा जानते हो, है ना, आपसे ज़्यादा आपके बारे में कोई नहीं जानता। मैं एक आपको तरीका बता सकता हूँ, एक ओवरऑल बता सकता हूँ किस तरह से शुरू करते हैं, कैसे हमें अपने आप को प्रेजेंट करना चाहिए। लेकिन आप, मैं आपको एक Introduction बताया हूँ, आज आपको बताने वाला हूँ, उससे आपको बहुत ज़्यादा आपकी अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी Introduction को लेकर। लेकिन उसमें से आप कुछ पॉइंट ऐसे होंगे जो आपके अलग होंगे और ये Introduction में अलग होंगे, तो आप उन्हें फॉलो मत करना। जो आपके हों तो आप उन्हें यूज़ करोगे ना, तो फिर ये आपका ईजी हो जाएगा बोलने में, फिर आपको याद नहीं करना पड़ेगा। आप जो हो वो आपको, देखो आपका नाम आपको कभी याद नहीं करना पड़ेगा, आप कैसे हो ये आप अपने Introduction में डालना, तो आपका बहुत ही ज़्यादा अच्छा इफेक्टिव और अफेक्शन भरा Introduction होगा। तो आइए शुरू करते हैं।
सबसे पहले इस दुनिया की कोई भी प्रेजेंटेशन शुरू करनी हो तो कभी भी आपको, जैसे कि मैं भी क्लास शुरू करने से पहले ग्रीट करता हूँ। ग्रीट का मतलब होता है दुआ सलाम। दुआ सलाम का मतलब होता है मॉर्निंग है तो आप गुड मॉर्निंग बोल सकते हैं, गुड आफ्टरनून बोल सकते हैं, गुड इवनिंग बोल सकते हैं, है ना। तो ये क्या होती है, ग्रीट। ग्रीटिंग्स पहले चलते थे तो वही तो है बधाई देना, विश करना, है ना। तो सबसे पहले आप अपने प्रेजेंटेशन जहाँ भी दोगे, अपने आप को प्रेजेंट करोगे, Introduction आप अपना दोगे स्कूल कॉलेज या कहीं भी, सबसे पहले आप अकॉर्डिंग टू इस तरह से शुरुआत करोगे, ग्रेट मॉर्निंग टू ऑल, या फिर good morning to all, good morning to everyone, good morning to ladies and gentleman. तो इस तरह से आप according to time, good evening to gentleman, good evening to ladies, good evening to ladies and gentleman, good evening to all, good evening to students, good evening to parents. तो इस तरह से आप ग्रीट करोगे अकॉर्डिंग टू टाइम, उस समय की, उस समय की नमस्ते करोगे आप अकॉर्डिंग टू टाइम के अनुसार। इसके बाद ओपनिंग करते समय अपने आप को प्रदर्शित करने की जैसे आप शुरुआत करोगे, सबसे आपने, सबसे पहले आपने बोला great morning to all, I am here, मैं यहाँ हूँ, टू टेल यू, बताने के लिए समथिंग अबाउट माई सेल्फ, अपने बारे में कुछ बताने के लिए मैं आज आपको यहाँ पे हूँ, है ना। ओपनिंग अभी आप मैं बताऊंगा ओपनिंग कैसे करते हैं। ग्रीट कर दिया आपने, इसके बाद आपने थोड़ा सा बता दिया कि आज आप क्या बताने वाले हैं अपनी लाइफ के बारे में। आप आपने बोल दिया कि I am here to tell you something about myself. My self में आके अपने बारे में, स्वयं के बारे में पूरा बताने वाला हूँ। तो इस तरह से आप ओपनिंग कर सकते हैं। इसके बाद आपको अबाउट सेल्फ एंड फैमिली, इसके बाद देखिए जब Introduction आप दे रहे हो तो जाहिर सी बात है सबसे पहले आपको अपना नाम बोलना चाहिए। जैसे कि इस तरह से, जैसे कि आपने बोला today I am here to tell you something about myself, I am Deepanshu verma, है ना। इसके बाद आपको अपने बारे में बोलना है, I am Deepanshu Verma, I belong to Meerut, and my parent, uh, my father's name is Shri Balram Azad, and my father is a businessman, my mother is a housewife, uh, we are four siblings. इस तरह से आप अपनी फैमिली के बारे में आपको कुछ बोलने हैं, कुछ सेंटेंस आप इसके बाद अपनी फैमिली। देखिए ये एक क्या है, एक आदर्श स्थिति है कि इस तरह से आप शुरुआत करेंगे तो ज़्यादा बेटर होगा। बाकी देखिए फिर भी मैं आपसे बताना चाहूँगा Introduction में भी सेंस डिपेंड करती है। अब देखिए आप बोलोगे कि Introduction में कैसे सेंस डिपेंड करेगी। सेंस डिपेंड Introduction में इस तरह से करती है। देखिए ये स्थिति आपको ही पता होगी कि आप बोल कहाँ पे रहे हो Introduction. अगर आप एजुकेशन फील्ड या फिर मैं कहूँ स्कूल कॉलेजेस में आप बोल रहे हो तो वहाँ आपको आपके Introduction में सबसे ज़्यादा मेन फोकस एजुकेशन पर हो, आप क्या कर रहे हो, क्या करने वाले हो, क्या बनने वाले हो, क्या आपके फ्यूचर प्लान है, किस तरह से आप अपने गोल को अचीव करोगे, ये सब होना चाहिए। ठीक है। प्रेजेंटेशन में एक देखिए, एक प्रेजेंटेशन ऐसी भी होती है वहाँ आपको अपने बारे में पूरा ही बोलना होता है, अपनी डेली रूटीन भी बताना होता है। खैर उसका हम आगे बात करेंगे, अभी धीरे धीरे वन बाय वन करके चलते हैं।
अबाउट फैमिली और अपने बारे में और अपनी फैमिली के बारे में बता दीजिए। इसके बाद व्हाट हैव यू डन, आप क्या कर चुके हो, यानी कि आप दसवीं की हुई है, बारहवीं की हुई है, ग्रेजुएशन की हुई है, पोस्ट ग्रेजुएशन की हुई है, आपने क्या किया हुआ है। डूइंग नाउ, आजकल आप क्या कर रहे हो ये भी बताना है, आजकल आप क्या कर रहे हो। जैसे मैं कहूँ कि I have complete my study, now I am teaching, तो इस तरह से आज आप क्या कर रहे हो। इसके बाद वर्क एक्सपीरियंस, अगर आपको कोई वर्क एक्सपीरियंस है, जैसे मैं बोलता हूँ कि I have seven plus years teaching experience, तो इस तरह से आप अपना वर्क एक्सपीरियंस शेयर कर सकते हैं, ठीक है। योर पास्ट एजुकेशन, इसके बाद आप अपनी पास्ट एजुकेशन, इससे पहले आपने, जैसे सपोज कीजिए अभी तक आपने, अगर आपने यही बता दिया है कि आपने क्या किया है, क्या कर चुके हो, तो फिर आपको यहाँ नहीं बताना। आपने सीधा ये बताया कि I am a teacher, now I am teaching, I am teaching English speaking, है ना, I have seven plus experience of teaching. Your past education, इससे पहले आपने क्या क्या किया ये आप बता सकते हैं। What do you want to be, what do you want to be, आप क्या बनना चाहते हो। देखिए परिचय का मतलब ये है आप क्या कर रहे हो, क्या करने वाले हो, क्योंकि देखिए आपके परिचय से देखिए आदमी के हाव भाव, ऐसा नहीं बोलते कि पूत के पाँव पाले में ही दिख जाते हैं। आपकी Introduction से आप क्या कर रहे हो, आपकी डायरेक्शन क्लियर होनी चाहिए। जैसे कि सपोज़ कीजिए कोई कह रहा है बच्चा कि सर मैं क्या हुआ, जैसे कि मैंने सबसे पहले बीबीए की, फिर मैंने एमबीबीए की, एमबीए किया, तो एक ही तो पक्की है कि वो बिजनेस फील्ड में जाना चाहता है। तो इसका मतलब देखिए कभी-कभी ऐसा भी होता है एजुकेशन हम किसी और पर्पज़ से करते हैं, है ना। हम एजुकेशन ऐसा नहीं है कि जो हम पढ़ रहे हैं उसी फील्ड में हम जाना चाहते हैं, ऐसा भी होता है। तो इसलिए आप ये भी बता दीजिए कि क्या आप बनना चाहते हैं। जैसे मैं बताऊँ, I want to be an entrepreneur, I want to be an entrepreneur, उद्यमी। डूइंग टू अचीव, आप इसे अचीव करने के लिए क्या क्या कर रहे हैं। डूइंग टू अचीव, आप इसे करने के लिए क्या क्या कर रहे हैं। आपका डेली रूटीन, आपकी दिनचर्या कैसी है, क्या क्या आप दिनचर्या में करते हो, ये भी आप बोल सकते हो। देखिए अब एक बात ध्यान से सुन लीजिएगा दोबारा से। सबसे पहले greet according to time, good evening, इस तरह से शुरुआत कर दो। I am here to tell you something about myself, इस तरह से ओपनिंग कर दो। इसके बाद अपने बारे में थोड़ा बताइए, थोड़ा अपनी फैमिली के बारे में बताइए। इसके बाद व्हाट हैव यू डन, आप क्या कर चुके हो, अभी क्या कर रहे हो, वर्क एक्सपीरियंस क्या है, अपनी पिछली एजुकेशन के बारे में बता दीजिए, आप क्या बनना चाहते हैं ये बता दीजिए, आप इसे अचीव करने के लिए क्या क्या कर रहे हैं ये भी बता दीजिए। आपका डेली रूटीन, आपकी दिनचर्या कैसी है और आप किस तरह से जीते हो, ये सब आप बता दीजिए। इसके बाद देखिए थोड़ा ये बता दीजिए कि आपके बारे में आपके पेरेंट्स, टीचर, भाई बहन और फ्रेंड्स क्या सोचते हैं आपके बारे में। अपनी हॉबीज़ और इंटरेस्ट बता दीजिए, है ना। जैसे my hobbies is reading, running, इस तरह से आप अपनी हॉबीज़ बता सकते हैं। योर स्किल्स, आपके अंदर इस धरती पे ऐसा कोई भी व्यक्ति नहीं है, नहीं है जिसमें कोई ना कोई स्किल ना हो, जिसमें कोई ना कोई विशेषता ना हो। तो अपनी स्किल्स आप बता सकते हैं, अपनी विशेषताएं आप बता सकते हैं, अपनी कोई ऐसी क्वालिटी जो आप में हो आपको लगता है आप वो बता सकते हैं। और हर किसी के अंदर, जैसे एक अंग्रेजी में कहावत है, नोबडी इज़ परफेक्ट, कोई भी संपूर्ण नहीं है, है ना। तो कुछ खूबियाँ अगर आप में होंगी तो एक दो कमियाँ भी होंगी, है ना। ऐसा हो सकता है कमियाँ बहुत कम हो, ना के बराबर हो, लेकिन देखिए कुछ ना कुछ होती ही है आदमी की। कमियाँ नहीं बोल रहा हूँ मैं, वीकनेस, कमजोरी, है ना। कमी तो वो होती है जो हमारे अंदर होती है, कमजोरी वो होती है। कमजोरी तो देखिए हमारी ऐसी होती है, हम किसी को ज़्यादा ही प्यार करते हैं, ये भी हमारी कमजोरी हो सकती है, है ना। ये कमी नहीं है, कमजोरी है हमारी, है ना। कमी तो वो होगी कि आप बहुत ज़्यादा बदतमीज हैं, ये आपकी कमी है। लेकिन आप क्या है, आप किसी को देखकर बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाते हैं, तो ये आपकी कमजोरी है, ना कि कमी है, है ना। तो इसके बारे में आगे हम बात करेंगे। इसके बाद आपको अपना जो है Introduction को क्या देना है, क्लोज डाउन करना है, उसे गिव थैंक्स देना है, उन्हें धन्यवाद कीजिए जिन्होंने आपको सुना। उसके बाद close down with a message, एक हो सके तो एक मैसेज के साथ अपनी बात को ख़त्म कर दीजिए, अपना Introduction बंद कीजिए, कर दीजिएगा। क्योंकि देखिए ऐसा होता है, first impression is the last impression, ऐसा बोला जाता है। शुरुआत का प्रभाव सबसे ज़्यादा प्रभावशाली होता है। लेकिन देखिए ये भी आप मेरी बात मानिए, जब आपको कोई सुनता है तो आपको शुरू से बहुत, शुरू में बहुत ध्यान से सुनेगा, एक वो आपको अंतिम में बहुत ध्यान से सुनेगा। तो अंतिम में उनके लिए एक अच्छा सा मैसेज दे दीजिए ताकि वो उनके जीवन में कुछ ना कुछ क्रांति ला सके, है ना, भ्रांति ख़त्म कर सके। ऐसा बोल सकते हैं, ऐसा पक्का नहीं है कि आपको बोलना ही है, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूँगा आप एक मैसेज के साथ अपनी बात को ख़त्म कीजिए। जैसे thanks for listening to me, now I have a message for you, जैसे कि हेल्थ इज़ वेल्थ, स्वास्थ्य ही धन है, है ना, स्वास्थ्य ही धन है। तो आइए अब शुरू करते हैं। देखिए self Introduction की क्लास बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट आज आपके लिए है, बहुत ही ध्यान से सुनना। और शुरू करने से पहले मैं फिर आपसे एक बार बता देता हूँ। देखिए आपको, मैं आपको हर वो चीज़ बताने वाला हूँ जो जो आपको यूज़ करनी है, लेकिन देखिए आपको कब कब कहाँ कहाँ यूज़ करनी है उसके लिए आप अपना एक इसमें से जो भी आपको अपने काम का लगे वो सब आप निकाल के अपना Introduction बनाइए और उसे क्या है, उसे शेयर कीजिए, उसे पाँच छः बार बोल के देखिए, उसे शीशे के सामने बोल के देखिए। देखिए ऐसा है, ज़िंदगी में हम बहुत बड़ी चीज़ अचीव करना चाहते हैं, लेकिन असल में हम में से बहुत ऐसे भी हैं जो सिर्फ चाहते हैं, करते तो कुछ भी नहीं है, है ना। हम बहुत ज़्यादा कुछ करना चाहते हैं, लेकिन अगर देखिए Introduction एक ऐसी चीज़ है जो हमें बोलनी पड़ती ही है, है ना, जो हमारी एक बहुत यूज़फुल यूज़ की चीज़ है, लेकिन हम इस पे भी अपना आध घंटा वेस्ट आध घंटा इन्वेस्ट होगा वैसे तो आपका, लेकिन आप सोचेंगे कि आध घंटा वेस्ट हो जाएगा। अरे जो चीज़ आपको पूरे जीवन काम देने वाली है उसके लिए आध घंटा क्या दो दिन भी लग जाए तो भी कम है। तो बड़े ही ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले ओपनिंग करते हैं इस तरह से। Good morning ladies and gentleman, good morning ladies and gentleman. Today आज I am here, मैं यहाँ हूँ, टू टेल बताने के लिए, to tell you something about myself. आज मैं तुम्हें अपने बारे में बताने के लिए यहाँ हूँ। बट बिफोर दैट, लेकिन उससे पहले, I want to express, I want to express, मैं व्यक्त करना चाहता हूँ, माय हार्ट फेल्ट। हार्ट फेल्ट का मतलब होता है तहे दिल से। थैंक्स, धन्यवाद, to that person who has given a chance to say a few words about myself. देखिए क्या बोला उसने, good morning ladies and gentleman, सभी महिलाओं और सज्जनों को सुबह की नमस्ते। आज टुडे I am here, मैं यहाँ हूँ, टू टेल बताने के लिए, यू तुम्हें, समथिंग अबाउट माई सेल्फ अपने बारे में कुछ। बट बिफोर दैट, लेकिन उससे पहले, I want to express my heartfelt, लेकिन उससे पहले मैं अपने तहे दिल से व्यक्त करना चाहता हूँ धन्यवाद उस व्यक्ति को, टू दैट पर्सन, उस व्यक्ति को, who has given a chance, जिसने मुझे एक मौका दिया, टू से कहने के लिए, a few words about my, जिसने अपने बारे में कुछ शब्द कहने के लिए मुझे मौका दिया। I am thankful to you sir, I am thankful to you sir या मैडम, जो भी जिसने भी आपको मौका दिया, सर ने दिया सर बोल सकते हैं, मैडम ने दिया तो मैडम बोल सकते हैं, और किसने दिया तो और किसी बोल सकते हैं। I am thankful to you sir और मैडम, मैं आपका धन्यवाद करता हूँ। Would you like to know about me? देखिए ऐसा उन्होंने तो मौका दिया है, लेकिन ऑडियंस आपको सुनना चाहती है या नहीं, तो आप ऐसे पूछ सकते हैं, would you like to know about me, क्या आप मेरे बारे में जानना चाहते हैं? वो आपको बोल देंगे यस, तो फिर आप शुरू कर सकते हैं। हो सकता है वो ही आपको मना कर दें, फिर बोलने का फ़ायदा नहीं है, क्योंकि अगर श्रोता सुनना नहीं चाहता तो वक्ता के बोलने का कोई लाभ नहीं है, है ना। वैसे ऐसा कोई मना नहीं करेगा आपको, मैं फिर भी देखिए दुनिया है, तरह तरह के लोग हैं, कोई कुछ भी बोल सकता है, है ना। हमें क्या बोलना है, हमें क्या सुनना है, हम सिर्फ उस पर कॉन्सेंट्रेट करें तो ज़्यादा बेटर है। देखिए, would you like to know about me, क्या आप मेरे बारे में जानना चाहते हैं? Yes, I am Deepanshu verma, I am a teacher, I come from a middle income group family of Meerut. मैं मेरठ की एक सामान्य मध्यम वर्गीय परिवार से आता हूँ। आप जिस भी परिवार से आते हैं, एक हाई इनकम ग्रुप से आते हैं, लो इनकम ग्रुप से आते हैं, मिडिल इनकम ग्रुप से आते हैं, आप अकॉर्डिंग टू अपने बोल सकते हैं, ठीक है। इसके बाद my father is a businessman, मेरे पिताजी एक व्यापारी हैं, and my mother is a housewife, और मेरी माताजी गृहिणी हैं, जो महिलाएँ घर का कार्य करती हैं और कहने का मतलब है कोई जॉब वगैरह नहीं करती, सिर्फ घर को ही हैंडल करती हैं, जो एक सबसे बड़ी जॉब है, उसे हम बोलते हैं housewife. We are four siblings. Siblings बोलते हैं बच्चों उन्हें जिनके भाई और बहन दोनों होते हैं। वी आर फोर सिबलिंग्स, यानी कि हम चार भाई बहन हैं। Now let me tell you something about my education. अब मैं तुम्हें अपनी एजुकेशन के बारे में कुछ बताने वाला हूँ।
I have complete my studies in arts from C C S university. मैंने सी सी एस यूनिवर्सिटी से आर्ट में, कला में अपनी स्टडी पूरी कर ली है, पढ़ाई पूरी कर ली है। I am teaching speaking English. मैं आजकल अंग्रेजी पढ़ा रहा हूँ। I did my nursery education from D P S school. मैंने अपनी नर्सरी की जो शिक्षा है वो दीपशिखा पब्लिक स्कूल से की। During my nursery education, during my nursery education, nursery education के दौरान I use to be shy और naughty. I use to be shy और नोटी। मैं बहुत ही शर्मीला या फिर शरारती था। All my teacher use to love me a lot. मेरे सभी टीचर, देखो यूज टू आया है, यूज टू वहाँ पे आता है जो काम पहले होता था अब नहीं होता। भाई नर्सरी में थे हम, सारे टीचर हमें पसंद करते थे, प्यार करते थे, लेकिन वो करते थे ना भाई, अब हम बड़े हो गए हैं, अब तो करते नहीं हैं, या फिर करते भी होंगे तो वो उनका अलग मैटर है, लेकिन पहले जो काम करते थे अब नहीं करते। अब आप बच्चे हो गए, उस स्कूल से निकल आए हो, तो all my teacher use to love me a lot. Later on, इसके बाद आई शिफ्टेड टू, ऐसा बोल सकते हैं I shifted to, I move to या आई वॉज एडमिटेड टू। इसके बाद देखिए जाए स्लैश है ना, आप उसमें से कोई सा एक यूज़ कर सकते हैं। लेटर ऑन, इसके बाद I shifted to, I shifted to जहाँ भी उसके बाद देखिए ऐसा हो सकता है आपने नर्सरी एजुकेशन कहीं से की हो, उसके बाद टेंथ कहीं से की हो, ट्वेल्थ कहीं से की हो, तो इसके बाद ऐसे बोल सकते हैं I shifted to Saraswati Vidya Mandir, after that I move to K I C inter college, after that I was admitted to Fort Institute of Technology Meerut. इस तरह से आप बोल सकते हैं जहाँ जहाँ भी आपने बदलाव किए हैं अपने स्कूलों में। I want to be an entrepreneur, I want to be an entrepreneur, I want to be an entrepreneur. देखिए ये क्या होता है, मैं एक उद्यमी बनना चाहता हूँ, मैं एक उद्यमी बनना चाहता हूँ। I want to be an entrepreneur, I want to be an entrepreneur, है ना, मैं एक उद्यमी बनना चाहता हूँ। I want to be a teacher, I want to be a policeman, I want to be a doctor, जो भी आप बनना चाहते हैं। It is my childhood dream, यह मेरा बचपन का सपना है। टू बी एन एंटरप्रेन्योर, उद्यमी बनना मेरा बचपन का सपना है। I know, मैं जानता हूँ, ड्रीमिंग अलोन, केवल सपना, is not going to be fulfil my aim, केवल सपना ही मेरे लक्ष्य को पूरा नहीं करने जा रहा है। One has to work hard to one's dream, make it come true. किसी को अपने सच्चे सपने को सच में लाने के लिए बहुत कठिन मेहनत करनी पड़ती है। So I am working hard nowadays, तो आजकल मैं बहुत मेहनत कर रहा हूँ, हाँ। Now I am going to tell you about my daily routine, now I am going to tell you about my daily routine. देखिए अब मैं आपको अपना डेली रूटीन बताने जा रहा हूँ। I start my day early, early, I get freshen up after that. देखिए इसके बाद आपको ऐसे बोलना है, first of all I get up early in the morning, after that I go to take bath, है ना, उसके बाद मैं नहाने जाता हूँ। After that I take breakfast. देखिए कहने का मतलब है जो जो भी आप एक्टिविटी करते हो उसके बाद after that, after it, after this लगा के आपको सेंटेंस बोलने हैं। जैसे कि मैं देखिए डेली रूटीन आपको बोल के बताता हूँ। First of all I get up early in the morning, after that I take bath, after that I take breakfast, after that I read, after that I make videos, after that I go to gym, after that I take rest for some time, after that I take lunch, after that I take siesta for some time, after that I meet with my team, after that we work for editing, after that, after that, after that, after that. इस तरह से आपको अपने काम बताने जाने हैं। और लास्ट में आपको बोलना है I retire to bed at ten P M. उसके बाद दस बजे मैं रात को सोने चला जाता हूँ। रिटायर टू बेड का मतलब है सोने चला जाता हूँ। Now I feel like to telling you what are the things about me. अब मैं आपको बताना चाहता हूँ दूसरे मेरे बारे में क्या सोचते हैं। माई पेरेंट्स थिंक, मेरे माता पिता सोचते हैं that I am self confidence, कि मैं पूरी तरह से विश्वसनीय बॉय हूँ, हार्ड वर्किंग, कठिन मेहनती हूँ, and being successful in my life, और अपनी जो है अपने जीवन में सफल हो होऊँगा, यानी कि सफल होने वाला हूँ। माई सिबलिंग्स, वैसे ये इस तरह से होना चाहिए था, hard working and capable of being successful. ये थोड़ा एडिटर जो है उसकी वजह से हो गया है, लेकिन कोई बात नहीं, आप एडजस्ट ऐसे भी बोल सकते हैं। माई सिबलिंग्स, मेरे भाई बहन मेरे बारे में सोचते हैं। My siblings think about me that I am very focused to my aim. इस तरह से जो भी आपके भाई बहन सोचते हैं। My friends are are think about me that I am a very self confident and I am a work believing friend, they can faith in myself. इस तरह से जो भी आपके दोस्त सोचते हैं तो ये आप बोल सकते हैं। आपकी hobbies, my hobbies is reading, running, gaming. तो इस तरह से आप अपनी हॉबीज़ बता सकते हैं, अपना इंटरेस्ट बता सकते हैं। I interest in politics, I interest in speaking, public speaking. तो इस तरह से आप अपने इंटरेस्ट शेयर कर सकते हैं। As we know that nobody is perfect in the world, जैसे कि हम जानते हैं संसार में कोई भी पूर्ण नहीं है। Everybody has got some vices and some virtues, हर किसी में कुछ ना कुछ गुण और अवगुण दोनों होते हैं। I too have some vices and virtues, मेरे अंदर भी कुछ गुण और अवगुण दोनों हैं। तो the positive in my personality are, जो भी आपके अंदर सकारात्मक चीज़ें हैं, सकारात्मक चीज़ों से आप भरे हुए हैं, तो आप भी अपनी दो तीन चार पाँच चीज़ शेयर कर सकते हैं। The negative in my personality are that I am bit quick tempered, कि मैं बहुत जल्दी नाराज़ हो जाता हूँ। I lose my temper on trifles, मैं छोटी छोटी चीज़ों पर अपना जो है आ, आपा खो देता हूँ, यानी कि बहुत जल्दी मैं गुस्सा हो जाता हूँ। I know it is not good, I know, मैं जानता हूँ यह अच्छा नहीं है। I am trying to improve upon it, मैं इस पर सुधार की कोशिश कर रहा हूँ। I believe in others easily, और मैं दूसरों पर जल्दी विश्वास करता हूँ। I know this is detrimental for my career, यह मेरे करियर के लिए रुकावट है। I am working on it, मैं इस पर काम कर रहा हूँ। I think I am too emotional, मुझे लगता है मैं बहुत ही ज़्यादा इमोशनल का मतलब है कि मैं बहुत जल्दी इमोशनल हो जाता हूँ, इमोशनल का मतलब प्रभावी हो जाता हूँ, बहुत जल्दी किसी चीज़ से अपने दिल पर ले लेता हूँ। And more than often my emotion affect my decision, और कई बार मेरा जो इमोशन है वो मेरे निर्णयों पर प्रभाव डालता है, यानी कि कभी-कभी अपने प्रभाव में आकर अपने वश में ही ना होकर कुछ गलत निर्णय मैं ले लेता हूँ। I am very well aware of the the fact that professional decision should not be carried with emotions, कि जो प्रोफेशनल डिसीजन है वो क्या होता है, इमोशन के साथ नहीं लिए जाने चाहिए, मैं ये जानता हूँ। और इसके बाद आप बोल सकते हैं जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ है, I think it is enough about my short life. जहाँ भी आपको क्लोजिंग करनी है आप ये सेंटेंस बोल के क्लोज कर सकते हैं, I think it is not enough about my short life, कि ये मेरी जीवन के बारे में पर्याप्त है। और इस तरह से आपको क्लोज डाउन करना है। Thank you very much for listening to me so patiently, thank you very much listening to me so patiently. आप ऐसे ही बोल सकते हैं या फिर ऐसे बोल सकते हैं I would like to thank you all again being given a chance to speak about myself. मुझे बोलने के लिए धन्य, मुझे बोलने के लिए मौका देने के लिए आप सभी का धन्यवाद करता हूँ। या फिर आप ऐसे ही बोल सकते हैं thanks a lot for listening to me with patience and affection, कि अपने इस धैर्य और स्नेह के साथ मुझे सुनने के लिए मैं आप सभी का धन्यवाद करता हूँ। And last, I have a message for you. Health is wealth, time is money, honesty is the best policy, nobody is perfect in the world, if you don't help you to help yourself, nobody in the world can help you to help yourself. इस तरह से आप अपना बात को अंत कर सकते हैं, अपनी बात को ख़त्म कर सकते हैं। तो Introduction के बारे में यही आप, आपकी आज क्लास थी और I hope आपको ये बहुत अच्छे से समझ आई होगी। और देखिए फिर भी मैं आपको अंत में एक ही चीज़ कहना चाहूँगा, अगर आप वाकई में ही एक देखिए अच्छा वक्ता बनना चाहते हैं, देखिए मैं एक आधार आपको बता सकता हूँ, मैं आपको कुछ फॉर्मेट्स बता सकता हूँ, मैं आपको तरीका बता सकता हूँ। देखिए मैं भी इन सात साल के दौरान, पिछले डेढ़ दो साल से भी मैं स्पीकिंग, बच्चों को स्पीकिंग दी है मैंने, तो पढ़ाई है, सिखाई है। देखिए मैं भी ऐसा झूठ नहीं बोलूँगा आपसे कि सौ बैच में बच्चे थे तो सौ के सौ नहीं सीखिए। देखिए सीखता वही है जो बोलता है, जो फॉलो करता है चीज़ों को। अब देखिए मैं आपसे, आप खाली क्लास क्लास देखे जाओगे तो देखिए उससे बेनिफिट नहीं होगा। आप लिखना शुरू कीजिए, make a habit of writing daily, make a habit of speaking daily, and you can do, और आप कर सकते हो। I have faith on you, मुझे तुम पर विश्वास है। So please make a habit of writing daily. एक बार फिर दोबारा से सिर्फ यहाँ से देख लेते हैं। सबसे पहले आपको अब उस सबको भूल जाइए जो मैंने आपको पढ़ाया है, सिर्फ इसे याद रखिए। ग्रीटिंग्स, समय के अनुसार धन्य बधाई वो करिए, good evening, good evening, good afternoon या गुड नाइट, जो भी आपको बोलना है, great morning. अपनी ओपनिंग कीजिए, थोड़े थोड़ा अपने बारे में बताइए, फैमिली के बारे में बताइए, आपने क्या किया है पढ़ाई में वो बताइए, आजकल आप क्या कर रहे हो वो बताइए, अपने काम के एक्सपीरियंस के बारे में बताइए, अपनी पिछली एजुकेशन के बारे में बताइए, आप क्या बनना चाहते हैं वो बताइए, क्या कर रहे हो ये सब बनने के लिए वो भी बताइए, अपने डेली रूटीन भी आप बता सकते हैं। और आपके बारे में आपके माता-पिता, टीचर्स, अध्यापक, आपके भाई-बहन और फ्रेंड्स क्या सोचते हैं, अपनी कुछ आदतें बताइए, आपका इंटरेस्ट किन चीज़ों में है वो बताइए, अपनी स्किल्स बताइए, अपनी कुछ नेगेटिव और पॉजिटिव आदतें बताइए, उन सबको धन्यवाद दीजिए और close down with a message, और एक मैसेज के साथ सब चीज़ें बंद कर दीजिएगा। तो I hope ये आपको बहुत अच्छे से समझ आया होगा।
है ना। और इसमें से जो जो भी आपको अपने काम का लगे, देखिए ये एक फॉर्मेट है, मैं ये नहीं कह रहा कि आपको सूट करेगा, मैंने आपको बताया है इस तरह से आप ये बना सकते हैं। और देखिए Introduction आपको हंड्रेड परसेंट लाइफ में बोलना ही पड़ेगा, चाहे आप किसी भी एज में आप भी हों, है ना। आप एमएनसी में जाओगे, जॉब के लिए जाओगे, आप इंटरव्यू में बैठोगे, तो देखिए Introduction आपको बोलना पड़ सकता है और ये बोलना पड़ता ही है। तो प्लीज़ इसे आप बना लीजिएगा और इस क्लास को इतना शेयर कीजिएगा, क्योंकि Introduction के लिए बच्चों को बहुत परेशानियां होती हैं, तो इस क्लास को बहुत ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ और मुझे सुनने के लिए धन्यवाद और thanks for listening to me and good bye.